नमस्कार मैं पंकस दुबी और आप देख रहे हैं सागर टाइमस नीजी सागर में लगातार कोरोना आकड़ा बढ़ रहा है और आज 16 जन्वरी कोवी सागर में 338 नए कोरोना पाजीटों मरीज पा गया है योगी अपने आप में जिनता जना के क्योंकि ये लगातार आकड़ जो है अपना ही रिकार तोड़ता जा रहा है और सबसे अचरज वाली बात यह है कि सागर में लापरवाही चरम पर है लोग मान नहीं रहे हैं चाहे आप चालान कातो या कुछ भी करो इसलिए आकड़ा जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है दमो में कुछ कंटोलिंग हुई आप देखिए दमो में आकर इस्तिती कैसे समल रही है और सागर क्यों पिछल रहा है सागर में लगतार आंकड़ा दुगनी स्पीड से आखिर बढ़ क्यों रहा है जनता की भीसला परवाही की वजह से हम आपसे फिर अपील करेंगे और अपील का कोई असर होता दिक नहीं रहा है सासन पर सासन भी कर रहा है मैं भी लगतार अपील कर रहा है लोग मान नहीं रहे हैं नहीं मानोगे तो मैं बता रहा हूं सागर की इस्तिती जो है बहुत खतरना को चकती है तीन सो आंतीस अपने आप में बड़ा आकड़ा है और लगतार मरीज बढ़ रहे हैं हाला क चिंटा जनक बात इसलिए भी जादा नहीं है क्योंकि लोग ठीक हो करके डिस्चार्ज भी हो रहे हैं और ऑक्सिजन की कमी जो है अभी तक देखने को नहीं मिल रही है सागर में सुनिए डाक्टर उमेश पटेल ने कोरोना मरीजों की डेटेल में जानकारी दी है नमस्कार मैं हूँ डाक्टर उमेश पटेल मीडिया परभारी बुंदिलखन मेडिकल कॉले सागर आज है 16 जन्वरी आपको कोरोना से संबंदित मरीजों का अपडेट दे देता हूँ आज हमारी BMC की फिलोपीडी में 87 कोरोना संदिक्द मरीजों को इलाज दिया गया है आईसोलेशन बॉर्ड में आज 4 मरीज हैं हाई डेपेंडेंडेंसी उनिट में आज 12 कोबिट पॉजिटिव मरीज इलाज रत है ICU में आज कोई भी मरीज नहीं है BMC से आज 9 मरीजों को होमाईसुलेट अथवा डिस्चार्ज किया गया है जबकि 5 मरीजों को BMC में भरती भी किया गया है BMC से आज 329 लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव है उसमें से 325 सागर से हैं 4 अनिस्थान से हैं 10 लोगों की रिपोर्ट रैपेटेंटीजन से पॉजिटिव है और 3 लोगों की अन्न लेप से कुल में लाकर सागर में 338 लोगों की रिपोर्ट कोबिट पॉजिटिव है साबधानी बनाए रखें लापरवाई नहीं बढ़तें कोबिट से सम्मंदित लक्षण आने पर ततकाल अपने आपको आईसुलेट करें चिकेस्सक की सलाय लेकर उप्चार लें वैक्सीन अवश्ट लगवालें वैक्सीन सुरक्षित है धन्नवाद